पंजाबी सिंगार और एक्टर दिलजीत दोसांज ने किसानों को गर्म कपड़े खरीदने के लिए एक करोर रुपए डोनेट किये है। इस पैसे से किसान अंदोलन में शामिल होने वाले बड़े बुजर्गों के लिए गर्म कपड़े और कंबल खरीद लिए गए है। वही दिलजीत दोसांज शनीवार 5 दिसंबर को सिंदू बॉर्डर पर पहुंचे। इसके अलावा उनके कई वीडियो फैरल भी हो रहे हैं। अगर आप हमें सुन रहे हैं, यहां कोई भी किसान के अलावा कोई भी बात नहीं हो रही है। मुझदो को न भठकाया जाए। किसान जो भी चाहते हैं, सरकार उनकी मांगों को माने। सब शान्ती पूर्वक यहां बैठे हैं, कोई खून खराबे की बात नहीं हो रही है। सोशल मीडिया पर कई सारी चीजे लोग खुमाते रहते हैं। लेकिन हम हाँ जोड़कर विंती करते हैं नैशनल मीडिया से कि प्लीज यही दिखाए कि हम सब शान्ती पूर्वक तरीके से बैठे हैं। और जो भी किसान भाई चाते हैं पूरा देश साथ हैं। प्लीज हमारा साथ दिखाए। जो भी किसान वीर चाउने ने हाथ बन के बेंतीया नैशनल मीडिया नूभी जेवो कवर कर रहा है सानूता। हिंदी में भी बोल रहा हूं सर फिर बाद में गूगल ना करना पड़े। कि अगर आप हमें सुन रहे हैं यहां कोई भी किसान के इलावा कोई बात नहीं हो रही है। मुद्दो को ना बढ़काया जाए। किसान जो भी चाहते हैं सरकार उनकी मांगें को मांगें सब पीसफुल बैठे हैं यहां पे कोई खून खराबे की बात ट्विटर पे और बहुत सारी चीज़े होती रहती हैं घुमाते हैं सब लेकिन हम हाथ जोड के बिंती करते हैं नैशनल मीडिया से प्लीज यही दिखा किसान जाएं कि हम सब पीसफुल तरीके से बैठे हैं और जो भी किसान भाई चाहते हैं पूरा देश आज साथ है प्लीज हमारा साथ दे हो सरकार हमारी मांगें मांगें थाने वाई गुर्जी का खाल साव है दिलजीत ने आगे कहा कि आप सभी को सलाम किसानों ने नया इत दूर बता दिया था उन्होंने कहा था कि 100-100 रुपय में ये अंदोलनों में शामिल होती रहती हैं इसका जवाब दिया था पंजाबी सिंगर एक्टर दिलजीत दोसांज ने दोनों के बीच सीरीज ऑफ ट्वीट्स चले जो काफी चर्चा में रहे कई सेलेप्स और सिंगर झाल